हेलो दोस्तों, तो आज हम जा रहे हैं एक नई रेसिपी बनाने। तो उसके लिए हम ले लेंगे एक अंडा। आप दो भी ले सकते हैं अगर आपको ज़्यादा बनाना है तो। अब इसमें हम डालेंगे शक्कर एक चम्मच और आधा चम्मच के करीब हम डालेंगे इसमें ईस्ट। इसको डाल के अच्छी तरह से हमें इसे फेंट लेना है। ईस्ट और शक्कर पिसी हुई और अंडा तीनों चीज़ एकदम अच्छे से मिक्स हो जानी चाहिए। उसके बाद हमें इसमें एक कटोरी के करीब डालना है मैदा। अब मैदे को इसमें हमें अच्छी तरह से मिक्स करके सान लेना है, मतलब कि हमें इसका एक डो बनाना है। तो पहले हम इसे मिक्स करेंगे और उसके बाद हमें इसे हाथों से सानना है। तो ये रेसिपी बहुत ही अच्छी है और बहुत ही टेस्टी है। आप इसे एंड तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि ये बहुत ही मज़ेदार और इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है, क्योंकि ये आप सोच नहीं सकते इतनी अच्छी रेसिपी है। तो देखिए हमने इसका डो बना लिया है। तो आपको तो पता ही होगा कि हमने इसमें ईस्ट डाला है तो इसको हमें रेस्ट के लिए रखना पड़ेगा। तो हम इसे पंद्रह मिनट, बीस मिनट, आधा घंटा के लिए, आपको जितना टाइम है उस हिसाब से इसे हम रेस्ट के लिए रख देंगे। तो हम इसे अंदर की तरफ इस तरह से फोल्ड करेंगे और इसे अच्छी तरह से कवर करके रखेंगे। तो हम इसे एक पॉलीथीन में रख कर और पॉलीथीन में नोट करके, नोट लगा के इसे अच्छी तरह से रख देंगे। तो देखिए हमारे एक घंटे के बाद मैंने इसे निकाला है। तो एक घंटे के बाद देखिए हमारा आटा डबल हो चुका है। अब इसे हम अच्छी तरह से अंदर की तरफ ही फोल्ड करते हुए सान लेंगे। अब हम थोड़ा सा मैदा डालेंगे और इसे बेल लेंगे। इसमें हमने पानी बिल्कुल नहीं डाला है, आप इसका ज़रूर ख्याल रखिएगा।
तो जितनी बड़ी रोटी बन सके उतनी बड़ी हमें इसी में बेल लेनी है। तो हमें इसे पतला ही बेलना है, मगर बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है। अब इसे हम कोई भी शेप देंगे तो हम, मेरे पास एक कप था जो हार्ट शेप का है तो उसे हम इसे कट करेंगे। तो देखिए हमने एक हार्ट शेप कट किया है। इसी तरह से हमें पूरी रोटी का हार्ट शेप से कट कर लेंगे। मैं आपको एक और दिखा देती हूँ। इसे हम अंदर की तरफ प्रेस करते हुए करेंगे तो ये हमारा एकदम अच्छा सा हार्ट शेप बनकर निकल आया है। देखिए कितना प्यारा हार्ट शेप बनकर निकला है। इसी तरह हमें सब कट कर लेने हैं। अब थोड़े सा आटा बचा है, उसे हम स्टार शेप में कट करेंगे। आप चाहें तो पूरा ही हार्ट शेप में कट कर सकते हैं। मैं चार पांच स्टार शेप में कट कर रही हूँ। और ये जो कटिंग वाला आटा है ना, इसे भी आप बाद में पूरा इकट्ठा करके और इसे भी बेल कर और इसमें भी आप दो तीन हार्ट शेप कट कर सकते हैं। तो इसे हम अब निकाल लेते हैं, इसे अलग कर लेते हैं। तो देखिए हमारे अच्छे से कट होकर निकल गए हैं। अब इसे हम पॉलीथीन से ढक देंगे दस मिनट के लिए। अब हमने ली है एक कटोरी पाउडर शुगर, शक्कर पिसी हुई। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे अच्छी तरह से हम फेंट लेंगे। इतना पतला होना चाहिए, इससे ज़्यादा पतला ये नहीं होना चाहिए। तो हमने शक्कर और पानी को घोल के उसका अच्छा सा पेस्ट बना लिया है और हमारा दस मिनट हो चुके हैं। अब हम कढ़ाई में लेंगे तेल, तो हमें इसमें रिफाइंड ऑयल ही लेना है। हम्म। अब इसे हम तल लेंगे। तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, मीडियम से हाई होना चाहिए।
एक तरफ से अच्छी तरह से जब कुक हो जाए तभी हम इसे पलटेंगे। तो देखिए ये कितने अच्छे से फूल के तैयार हो गए हैं। इसे हमें एक तरफ अच्छी तरह से पहले हमें पकने देना है, उसके बाद ही इसे हम पलटेंगे। आँच को हमें तेज़ नहीं करना है, मीडियम आंच पे ही हम इसे तलेंगे। अब इन्हें हम पलट लेंगे। तो देखिए कितना अच्छा सा कलर आया है गोल्डन। अब दूसरी तरफ भी हमें इसी तरह से तल लेना है। देखिए दूसरी तरफ भी हमने तल लिया है, इसका कलर भी बहुत ही प्यारा और अच्छा आया है। अब इसे हम निकाल लेंगे। इसी तरह हम सारे हार्ट शेप तल लेंगे और उसके बाद हमने जो स्टार बनाया था उसे भी हम तलेंगे। देखिए ये भी कितने फूल रहे हैं। जब हम इन्हें पलटेंगे तो ये और फूल जाएंगे। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं। आप चाहें तो इन्हें बनाकर स्टोर करके रख सकते हैं। दो तीन महीने तक ये भी ख़राब नहीं होते बिल्कुल। आप इसे बनाकर रख लें और अपने बच्चों को टिफ़िन बॉक्स में दे सकते हैं स्कूल के लिए। बच्चे भी खुश हो जाएंगे। तो देखिए हमारे हार्ट शेप वाले cookies कितने अच्छे बनकर तैयार हुए हैं। अब हमने जो सिरप बनाया था शक्कर का और पानी का, इसमें हम इसे डीप करेंगे और दोनों तरफ इसमें हम शक्कर का घोल लगाएंगे इस तरह से। और छन्ने वाले चम्मच में इसे रखेंगे ताकि जो भी चाशनी है वो नीचे की तरफ निकल जाए एक्स्ट्रा।
इसी तरह से दूसरा हार्ट भी हम शक्कर के घोल में डालेंगे और उसे दोनों तरफ पलट कर अच्छी तरह से घोल को लगा देंगे और इसे चम्मच में रख देंगे। तो इसी तरह से हमें सारे हार्ट शेप को शक्कर और पानी के घोल में अच्छी तरह से मिला लेना है।
सारे हार्ट शेप हमने इसी तरह से कर लिए हैं और इन्हें हम सूखने देंगे। और उसके बाद हमने जो भी स्टार बनाए थे, उसे भी हम इसी तरह से डीप करेंगे। उसमें शक्कर और पानी का जो घोल था, उसमें हम इसे डीप करेंगे और इसे भी इसी तरह से निकाल लेंगे। तो देखिए, ये सारे के सारे सूख चुके हैं और देखिए जो भी चाशनी एक्स्ट्रा थी वो कटोरे में निकल चुकी है। देखिए एकदम अभी भी तक फूले हुए हैं। ये देखिए जैसे पानी पूरी होता है उस तरह से देखो फूट रहे हैं। यह हमेशा ही फूले रहते हैं। आप कितने भी दिन इसे स्टोर करके रखिए, यह हमेशा ऐसे ही रहने वाले हैं, नरम होने वाले नहीं हैं। तो ये खाने में भी बहुत ही सॉफ्ट होते हैं, बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें एक बार, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक भी करें और अपने दोस्तों में शेयर करें, अच्छे अच्छे कमेंट्स करें। इसी तरह की अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल पे विज़िट कर सकते हैं। मैंने वहाँ पे बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियोस डाल रखी है। तो हम मिलते हैं अब किसी और अच्छी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।